नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। बात करेंगे दोस्तों हम कार ट्रेड टेक की। देखिए स्टॉक की बात करें तो स्टॉक का जो मार्केट प्राइस है वो पहुंच चुका है six hundred and forty five rupees के ऊपर। और स्टॉक के प्राइस की बात करें वो आपका इस समय फिफ्टी टू वीक्स हाई के ऊपर आपको देखने को। सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि क्या इस प्राइस के ऊपर इसको बाय करना सही होगा? तो देखिए मैं आपको एक चीज़ कहना चाहता हूँ कि मैंने काफ़ी बार इस स्टॉक को शेयर किया, मैं आपसे काफ़ी टाइम आपको ये कह चुका हूँ कि ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए सबसे बेस्ट स्टॉक है। ये स्टॉक आपको डेफिनेटली अच्छे से अच्छे रिटर्न्स देगा। इसका रीज़न है मेरे पास, इसलिए मैं आपसे कह रहा था, वो, वो भी आपको वीडियो में डिटेल में डिस्कस करूँगा कि क्यों मैं ऐसा आपको कह रहा था। फिलहाल के लिए मैं सारी चीज़ों को शेयर करूँगा आपके सामने, लेकिन पहले प्राइस सेक्शन देख लेते हैं कि अब तक की परफॉर्मेंस कंपनी की कैसी रही है। और जो स्टॉक आपको 52 वीक्स के हाई के ऊपर देखने को मिल रहा है तो इसने कितना बड़ा जंप जो है कितने टाइम में लिया है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले आज की ही बात करें तो अप्रोक्सीमेटली 2.2 पिछले पाँच दिन में देखिए सेवन परसेंट के रिटर्न्स है। लास्ट वन मंथ की बात करें तो थर्टीन परसेंट के रिटर्न्स है। As well as last six month में देखिए काफ़ी बड़ा जंप आपको देखने को मिला है। यहाँ पे लास्ट सिक्स मंथ में कंपनी ने सिक्सटी टू परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं। एज वेल एज अगर आप लास्ट वन ईयर की बात करें तो नाइन परसेंट के रिटर्न्स। अब क्यों? क्योंकि देखिए लगातार स्टॉक आपको गिरावट में देखने को मिल रहा था। देखिए उसका कोई खास रीज़न आपको यहाँ पे नहीं देखने को मिल रहा था, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पे गिरावट थी। अगर यहाँ से आपने एक चीज़ नोट की होगी तो मैं आपको यहाँ पे देख बता सकता हूँ कि यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन आपको बनती हुई नजर आएगी। ज़्यादा देखिए मैं इस समय कैंडल चार्ट के ऊपर जाने की कोशिश नहीं करूँगा, फिलहाल यहाँ पे आप खुद इस चीज़ को देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे आपको एक ट्रेंड लाइन देखने को मिल रही है, यहाँ पे इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे भी इसको टच किया है, उसके बाद देखिए यहाँ पे अप्रोच किया है, उस यहाँ पे, देन यहाँ पे अब आपको ब्रेकआउट देखने को मिला। अब ब्रेकआउट के बाद की बात करें तो यहाँ पे आपको काफ़ी बड़ा डिफरेंस यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो वो चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है कि ब्रेकआउट अब है। तो वही चीज़ मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि स्टॉक काफ़ी ज़्यादा ऊपर जाएगा। यहाँ से टारगेट इसके 700 तो कहीं पे भी नहीं गए, एक आधे क्वार्टर में काफ़ी इजीली ये स्टॉक आपको 700 रुपीज़ में भी देखने को मिलेगा। बाकी अब अगर मैं बात करता हूँ, देखिए यहाँ से मैंने आपको काफ़ी टाइम ये चीज़ कही है कि स्टॉक को आप डेफिनेटली लॉन्ग टर्म के लिए रखिए, ये स्टॉक डेफिनेटली लॉन्ग टर्म में काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स आपको देगा। अब उसका रीज़न क्या है, देखिए उसका सिंपल सा रीज़न है कि कंपनी, सबसे बड़ी बात है कि डेट फ्री है, और वो एक सबसे बड़ा एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट होता है किसी भी कंपनी के पास अगर वो कंपनी डेट फ्री हो, क्योंकि यहाँ पे जितना भी प्रॉफिट आएगा, जितना भी रेवेन्यू कंपनी जनरेट करेगी, उसका डायरेक्ट जो प्रॉफिट है वो कंपनी में लगेगा। अगर कंपनी के ऊपर डेट आपको देखने को मिलेगा तो कंपनी का मैक्सिमम जो प्रॉफिट है कंपनी का डेट क्लियर करने में लग जाता है, तो उस चीज़ का काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट देखने को मिलता है। एज वेल एज अगर आप कंपनी की ओवरऑल रेवेन्यू भी चेक देखिए हर एक क्वार्टर में कंपनी ने बेटर परफॉर्म किया है, हर एक क्वार्टर में कंपनी का जो आपके पास यहाँ पे रेवेन्यू है वो इंक्रीज़ हुआ है। एज वेल एज यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो वो मैं आपको सामने शेयर करना चाहूँगा।
तो नेट प्रॉफिट भी आप देख सकते हैं यहाँ पे कंपनी का हर एक क्वार्टर में इंक्रीज़ हुआ है, कंपनी के नेट प्रॉफिट में भी आपको एक अच्छा खासा जंप जो है देखने को मिला है। तो वो आप चीज़ खुद आईडी लगा सकते हैं। सेकंड देखिए यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस स्टॉक में शेयर होल्डिंग पैटर्न की, नो डाउट इस चीज़ को मैं एक्सेप्ट करता हूँ कि यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन एक चीज़ है जो कि काफ़ी सरप्राइजली है वो हमारे पास है कि यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टर्स की अप्रोक्सीमेटली सेवेंटी परसेंट की होल्डिंग है। आप खुद आईडी लगाइए कि मैक्सिमम होल्डिंग फॉरेन इन्वेस्टर्स करके बैठे हुए हैं। अगर आप खुद इसको सोचिए कि कोई भी स्टॉक उसमें फॉरेन इन्वेस्टर्स इतना ज़्यादा अमाउंट क्यों लगाएंगे, इतने ज़्यादा परसेंटेज क्यों है, क्योंकि कंपनी का काम दिखता है भाई। वो चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है। कंपनी ओवरऑल परफॉर्मेंस आप चेक कीजिए, रेवेन्यू इंक्रीज़ हुआ है, प्रॉफिट कंपनी का इंक्रीज़ हुआ है, एज वेल एज कंपनी के फंडामेंटल्स इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है ना कि आप उसको इतना ईजीली नहीं हिला सकते हैं। वही चीज़ यहाँ पे मैं तो आपको यही रिकमेंड करूँगा कि अगर इन्वेस्टमेंट किया हुआ है होल्ड करके चलिए, अगर इन्वेस्टमेंट नहीं किया है और करना चाहते हो तो डेफिनेटली इन्वेस्टमेंट कीजिए, लॉन्ग टर्म के लिए इसको लेके चलिए, होल्ड करके चलिए। ज़बरदस्त रिटर्न्स ये स्टॉक आपको आने वाले टाइम में देता है, ये मैं गारंटेड आपके सामने कह सकता हूँ। बाकी ओवरऑल देखिए स्टॉक काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, मैं खुद इस चीज़ को मैं आपके सामने रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप डेफिनेटली इसको बाय करके चलिए। बाकी एक बार खुद भी आप सारी चीज़ों का चैनल आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही, धन्यवाद।